तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ air india के Cabin Crew Interview में पूछे गए कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो watch this video till the end, आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि मेरे बाल बहुत ज़्यादा बड़े हो चुके हैं, इसलिए मैंने हेयर बैंड पहना हुआ है। तो भैया इतने बड़े बाल कर क्यों रहे हो? तो भाई मैं एक बार बस ट्राई देना चाहता था कि इतने बड़े बाल कैसे लगेंगे, तो इसलिए सिर्फ मैं इसको ट्राई कर रहा हूँ। So the first question is explain what is air turbulence. Air turbulence is a minor jerk और a bump in the aircraft. जब आप एयरक्राफ्ट के अंदर बैठे होते हो, जब एक मास ऑफ एयर दूसरी मास ऑफ एयर के साथ जब कोलाइड होती है डिफरेंट स्पीड में, तो उसकी वजह से एयर टर्बुलेंस बनता है। And also air turbulence is often created by jet streams, thunderstorm and moving air around the mountains. So the next question is, what if you lost your luggage while flying? Your luggage is airline responsibility and you are liable to get compensated if you lost your luggage or delayed or damaged. So इसका सिंपल मीनिंग ये है, अगर आपका लगेज while flying खो जाता है तो उसकी सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी एयरलाइन की है। एंड ऑल्सो अगर वो आपको डिलेड हो जाता है या फिर डैमेज प्रोडक्ट मिलता है, जो भी आपका लगेज होता है, तो उसके लिए आपको कंपनसेशन मिलती है एयरलाइन के द्वारा। So the next question is what is jet lag. मैंने ऑलरेडी इस पॉइंट को अपने एक वीडियो के अंदर कवर किया हुआ है, लेकिन अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपके लिए दोबारा बता देता हूँ। जेट लैग का बेसिक मीनिंग होता है जब आप एक टाइम जोन से दूसरे टाइम जोन में स्विच करते हैं तो उसकी वजह से जो आपकी बॉडी के अंदर इम्बैलेंस होता है और आपकी बॉडी जो डिस्टर्ब होती है उसको जेट लैग कहते हैं। आ, एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जैसे कि आप अभी इंडिया में हो एंड आप डिफरेंट टाइम जोन की कंट्री के अंदर जाने वाले हो, आप ट्रैवल कर रहे हो, तो आप जब यहाँ से इंडिया से आप डिफरेंट टाइम जोन की कंट्री में जब जाओगे तो ट्रैवल का टाइम लगेगा। तो आप ट्रैवल करने के बाद वहाँ पर पहुँचे एंड यहाँ पे मॉर्निंग में चले थे आप, एंड जब आप ट्रैवल कर कर वहाँ पे पहुँचे हो तो वहाँ पे भी मॉर्निंग ही हो रही है। तो इसकी वजह से आपकी बॉडी इम्बैलेंस हो जाएगी और डिस्टर्ब हो जाएगी कि अब हमें सोना कब है, तो आपको मॉर्निंग में भी स्लीपी फील होगा। तो इस चीज़ को जेट लैग कहते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। So the next question is while flying what you should do in an emergency. So सबसे पहले आप नियरेस्ट इमरजेंसी एग्जिट को ढूंढोगे एंड उसके बाद आप ऑक्सीजन लेवल देखोगे, अगर वो कम हो रहा है तो आपकी जो ऊपर वाले जो जगह होती है उसके अंदर से ऑक्सीजन मास्क नीचे निकल कर आते हैं एंड वो आपको अपने फेस पे लगाना है। सो ऑक्सीजन मास्क लगाने के बाद अपनी फास्टन करेंगे अपनी सीट बेल्ट को। सीट बेल्ट को फास्टन करने का मतलब होता है अपनी सीट बेल्ट को टाइट कर कर बैठेंगे एंड उसके बाद अपने घुटनों को नीचे से पकड़कर अपनी सीट पर नीचे झुककर बैठेंगे। So the next question is list out the things that you can not carry while flying. Sharp object that can cause injuries. आप कोई भी नाइफ या फिर छुरी या फिर कांटा या फिर कोई भी नेल साथ में लेके नहीं घूमोगे, क्योंकि सिक्योरिटी में प्रॉपर चेक होता है एंड वहां पर आपका सारा सामान निकाल दिया जाएगा ये सब। एंड उसके बाद आता है हार्मफुल केमिकल लाइक एसिड। आप एसिड लेके तो एयरक्राफ्ट के अंदर आओगे नहीं। Next explosive substances like bomb. आप टेररिस्ट तो हो नहीं जो बॉम्ब लेके घूमोगे। सो नेक्स्ट इज गन्स और फायर आर्म्स। अगर आप गन्स ले जाने की कोशिश कर रहे थे एयरक्राफ्ट के अंदर तो वो आप नहीं ले जा पाओगे, sorry. And last but not the least, electronic devices except few.
आप टोस्टर, ओवन लेकर एयरक्राफ्ट के अंदर नहीं जा सकते हो, क्योंकि आपको वहाँ पे ब्रेड सेकने नहीं है, आपको वहाँ पे एयरक्राफ्ट के अंदर ट्रैवल करना है। So the next question is what is ditching. Ditching is another word for emergency landing. तो नॉर्मल लैंडिंग में क्या होता है, जो एयरक्राफ्ट है वो बिल्कुल प्लेन सरफेस के ऊपर लैंड करती है, लेकिन डिचिंग में क्या होता है कि आपको कभी कभार वाटर सरफेस पे भी प्लेन को लैंड कराना पड़ता है। सो, उस चीज़ को डिचिंग कहते हैं। So the next question is how long the oxygen last for passenger in an emergency. तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि इमरजेंसी में आपको ऑक्सीजन मास्क अपने फेस पे लगाना होता है, जो कि आपके टॉप वाले शेल्फ में से नीचे गिरते हैं, तो वो नीचे गिरने के बाद कितनी देर तक चलते हैं? तो अप्रोक्सीमेटली वो 15 मिनट्स तक चलते हैं, जो कि मोर देन इनफ होता है पायलट को सेफ एल्टीट्यूड पे लाने पे। एंड जब पायलट सेफ एल्टीट्यूड पे ले आता है तो वहाँ पर आप आराम से ब्रीथ कर सकते हैं। तो 15 मिनट्स मोर देन इनफ होते हैं। So next question is what is aquaplaning. तो एक्वा प्लानिंग होता क्या है? एक्वा प्लानिंग ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर वाटर स्टैंड हो जाता है सरफेस के ऊपर। स्टैंड इन द सेंस कि एक वाटर की लेयर बन जाती है या फिर स्नो की एक लेयर बन जाती है प्लेटफॉर्म के ऊपर, जिसकी वजह से जो प्लेटफॉर्म है बहुत ज़्यादा स्लिपरी हो जाता है, जिसकी वजह से एयरक्राफ्ट और प्लेटफॉर्म के बीच में फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो अगर एयरक्राफ्ट और प्लेटफॉर्म के बीच में फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा कम होगा तो एयरक्राफ्ट के स्लिप होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं एंड इसकी वजह से एयरक्राफ्ट के एक्सीडेंट होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। सो, इसको एक्वा प्लानिंग कहते हैं। So the next question is why pilot hit ground hard during the bad weather. During bad weather pilot intentionally ground को हार्ड हिट करते हैं, क्योंकि इसका मतलब ये नहीं है कि उनके पास स्किल्स नहीं है, इसका मतलब ये है बैड वेदर में जो प्लेटफॉर्म पे है फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था एक्वा प्लानिंग के अंदर। तो एक्वा प्लानिंग का एक पार्ट है ये। तो बैड वेदर में फ्रिक्शन कम होने की वजह से पायलट जानबूझकर ग्राउंड पे हार्ड हिट करते हैं ताकि सरफेस पंचर हो जाए और लैंडिंग बिल्कुल स्मूथ हो। सो, बारिश के टाइम में प्लेटफॉर्म पानी से भर जाता है, जिसकी वजह से एयरक्राफ्ट को हार्ड हिट कराना पड़ता है। So the last but not the least for today, explain what is clear ice. So clear ice में वो वाली आइस की बात नहीं कर रहा हूँ। सो aviation सेक्टर में क्लियर आइस का मतलब ये होता है जब एयरक्राफ्ट बहुत ही कम टेम्परेचर पे फ्लाई कर रहा होता है, लाइक 0 डिग्री से कम, माइनस टू, माइनस थ्री, तो एयरक्राफ्ट के बाहर एक वाटर की लेयर बन जाती है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो सरफेस के ऊपर जो आइस की लेयर बन जाती है उसको हम क्लियर आइस बोलते हैं। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो नीचे जाके लाइक कर देना। अगर आपने इससे पहले वाला एपिसोड नहीं देखा है तो उसको भी जाके देख लेना। एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.